फ्रेंड्स, मैं रिया यादव स्वागत करती हूँ आप ही का अपना चैनल Purvanchal Study Platform पे। तो आज हम physics का वो चैप्टर दैट इज Gravitation का Kepler's law of planetary motion देखते हैं। तो आइए देखते हैं, मजा आएगा। तो Johannes Kepler was sixteen century astronomer who establish three laws which govern the motion of planets. यानी जो जॉनस केपलर जी थे उन वो सिक्सटीन सेंचुरी के एस्ट्रोनॉमर थे जिन्होंने थ्री लॉज दिए थे जो कि मोशन होते जिसके प्लैनेट से। तो <coughs> फर्स्ट लॉ क्या है केपलर का? Kepler first law state that the planet move in elliptical orbit around the sun with the sun at one of the two foci of the elliptical orbit. यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि पहले के लोग जो थे वो ये बोलते थे कि जो सन है वो अर्थ का चक्कर काट रहा है, वो उसके अराउंड घूम रहा है, लेकिन ये बात तो गलत साबित हो गई। ऑब्वियसली बात सही बात तो ये है कि जो अर्थ है वो सन के अराउंड घूम रहा है, तो ये बात तो ठीक है, लेकिन जो सबने कहा कि जो सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है, तो केपलर जी ने यही सही किया <laughs> कि जो अर्थ है वो सन के अराउंड सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहा है, वो इलिप्टिकल पाथ में, यानी कि वो एक ऐसे शेप में उसके, यानी कि उसके अराउंड घूम रहा है। जैसे कि एक अगर कोई भी चीज़ जो है वो इलिप्टिकल पाथ में मूव कर रही तो उसके टू फोकाई होती है, <laughs> एक एफ वन और एक एफ टू, जो कि <coughs> प्लेनेट से कुछ दूरी पे ये है सन और ये है प्लेनेट जो कि उसके अराउंड घूम रहा है, जो कि इलिप्टिकल ऑर्बिट में। और केपलर सेकेंड लॉ क्या है, second law, each planet revolves around the sun in such a way that the line joining the planet to the sun sweeps over equal areas in equal interval of time. यानी कि जो हर प्लैनेट है वो सन के अराउंड घूम रहा है कुछ तरीके से, जो कि प्लैनेट से और सन से एक लाइन यानी कि एक इमेजिनरी लाइन ज्वाइनिंग हो रही है जो कि equal area equal inter of interval of time में कवर कर रही है। तो <coughs> जैसे कि आप देख सकते हैं ना, <coughs> ये सन है और ये है प्लैनेट, तो एक ये इमेजिनरी लाइन, इससे लाइन ज्वाइनिंग जो भी है सन और प्लैनेट के बीच में, वो इक्वल एरिया यहाँ पे कवर कर रही है इक्वल इंटर ऑफ टाइम, यानी कि जो ए वन है वो ए टू के बराबर है। और केपलर थर्ड लॉ क्या है, the cube of the <coughs> mean distance of a planet from the sun is directly proportional to the square of time it takes to move around the sun. This law can be explained as, यानी जो क्यूब होता है मीन डिस्टेंस का प्लैनेट का और सन का, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके टाइम के स्क्वायर का, जो कि वो उसके अराउंड सन के अराउंड जो घूम रहा है। यानी कि केपलर थर्ड लॉ सीधे सीधे ये बोल रहा है जितना प्लैनेट का डिस्टेंस होगा से हम मतलब बढ़ेगा उतना उसका टाइम पीरियड भी बढ़ेगा, यानी कि जिस टाइम पीरियड का स्क्वायर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उसके डिस्टेंस के क्यूब के। तो ये हो गया केपलर थर्ड लॉ।